नमस्कार, Saraswati Bhandar यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम कक्षा नौ का अध्याय प्रथम संख्या पद्धति उसकी एक पॉइंट दो कर रहे हैं। इसमें हमें कुछ डायग्राम बनाने हैं प्रकार पेंसिल और स्केल की सहायता से, इसलिए इसको मैं आपको वाइट पेज पे पढ़ा रहा हूँ। तो सबसे पहले हम एक बार थोड़ा सी बात कर लें, रिवीजन कर लें कि जो नेचुरल संख्याएँ होती है वो होती है वन टू थ्री फोर इस तरीके से, है ना। और फिर मैंने आपको बताई थी पूर्ण संख्या। पूर्ण संख्या होती है zero one two three four and and on. और उसके पश्चात पूर्णांक संख्याएं, पूर्णांक संख्या मैंने बताई थी कि नेगेटिव भी होती है और पॉजिटिव संख्याएं भी होती है। इसके बारे में मैंने आपको पूर्ण डिटेल बताई हुई है। इस चैप्टर का पार्ट वन और पार्ट टू आप ज़रूर देखें, उनमें इसके बारे में पूरी डिटेल से समझाया हुआ है। उसके बाद में आती है परिमेय संख्याएं। पी बटा क्यू रूप की जो संख्याएं होती है उनको बोलते हैं हम परिमेय संख्याएं। और इस बटा में जो क्यू है वो कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए। और पी और क्यू जो दोनों संख्याएं हैं वो किसमें से लेनी चाहिए, हमें पूर्णांक में से लेनी चाहिए दोनों संख्याएं। उसके पश्चात बात आती है अपरिमेय संख्याएं की। तो अपरिमेय संख्याएं जो परिमेय नहीं होती वो अपरिमेय संख्या होती है। उसके पश्चात बात आती है वास्तविक संख्या की। वास्तविक संख्याएं जिसको हम आर से लिखते हैं, तो वास्तविक संख्याओं में परिमेय संख्या भी होती है और अपरिमेय संख्या भी होती है। वास्तविक संख्या में क्या होती है, परिमेय संख्या भी होती है और अपरिमेय संख्या भी होती है। दोनों प्रकार की संख्याएं हैं वो वास्तविक संख्या में आती है। <clears throat> तो ये जो एक संख्या रेखा है, ये, ये एक संख्या रेखा हमारे पास, इस संख्या रेखा के ऊपर हम क्या है सारे के सारे बिंदुओं को प्रदर्शित कर सकते हैं। जैसे मान लो ये जीरो है, अब इसके ऊपर देखो आपने वन लिखा, टू लिखा, तो ये नेचुरल संख्या भी हो गई, ये वन टू पूर्ण संख्या भी हो गई। माइनस में संख्या लिखें तो ये पूर्णांक भी होगी। पी बटा क्यू रूप की संख्या है, जैसे मान लो ये बीच में एक बटा दो है, तो ये वाली संख्या परिमेय संख्या ही होगी। अपरिमेय संख्याओं को भी इसके अंदर प्रदर्शित किया जा सकता है। इसका मतलब यह है कि ये जो रेखा है ना, इस रेखा के ऊपर सारी की सारी इन संख्याओं को प्रदर्शित किया जा सकता है। ठीक है ना, सारी की सारी संख्याओं को हम क्या कर सकते हैं, प्रदर्शित कर सकते हैं। इस रेखा के ऊपर प्रत्येक बिंदु अद्वितीय रूप से एक वास्तविक संख्या को क्या करता है, प्रदर्शित करता है। क्योंकि वास्तविक संख्या में क्या होती है, परिमेय भी संख्या होती है और अपरिमेय संख्या भी होती है, दोनों प्रकार की संख्याएं होती है। तो ये जो वास्तविक संख्या रेखा है, इस वास्तविक, वास्तविक संख्या रेखा के ऊपर प्रत्येक बिंदु जो है वो एक वास्तविक संख्या को निरूपित करता है। इसलिए हम ये कह सकते हैं कि वास्तविक संख्या या तो परिमेय या अपरिमेय संख्या हो सकती है। अतः प्रत्येक वास्तविक संख्या को संख्या, संख्या रेखा के एक अद्वितीय बिंदु से निरूपित किया जा सकता है। मतलब प्रत्येक वास्तविक संख्या है, कोई सी भी संख्या ले लो, चाहे दो ले लो, तो ये देखो यहाँ पर मैंने दो को प्रदर्शित कर दिया। अब इसके अलावा दो और कहीं नहीं है। इसका मतलब यह है कि प्रत्येक वास्तविक संख्या को अद्वितीय रूप से, मतलब यूनिक रूप से एक बिंदु के द्वारा प्रदर्शित किया जा सकता है। अब आप जैसे मान लो तीन है, तो यहाँ पे मान लो तीन, अब तीन केवल इस बिंदु के द्वारा ही प्रदर्शित किया जाएगा। इसके अलावा और हम कोई किसी बिंदु को तीन के रूप में इस संख्या रेखा के ऊपर आलेखित नहीं कर सकते हैं। तो इसलिए हम ये कह सकते हैं कि संख्या रेखा का प्रत्येक बिंदु, ये जो संख्या रेखा है इसके ऊपर जितने भी बिंदु हैं वो प्रत्येक बिंदु एक अद्वितीय वास्तविक संख्या को निरूपित करता है। इसके ऊपर जितने भी बिंदु होते हैं वो एक यूनिक वास्तविक संख्या को निरूपित करता है। जैसे मान लो ये माइनस टू है, तो माइनस टू भी एक वास्तविक संख्या है, तो ये, ये, ये बिंदु माइनस टू को निरूपित करता है। अब ये माइनस टू को निरूपित करता है ना, तो इसके अलावा और कोई भी बिंदु माइनस टू को निरूपित नहीं करता है। तो हम ये कह सकते हैं कि ये जो संख्या रेखा है, इसको बोलते हैं हम संख्या रेखा। अब ये जो संख्या रेखा है, ये संख्या रेखा सब वास्तविक संख्याओं को निरूपित करती है, इसलिए इस संख्या रेखा को बोलते हैं वास्तविक संख्या रेखा भी बोलते हैं, ठीक है ना। तो इस बात का हमें ध्यान रखना है। अब हमारे 1.2 में कुछ क्वेश्चन है, उन क्वेश्चन की हम बात करते हैं। तो 1.2 में ये पहला क्वेश्चन आप देखो, 1.2 का पहला क्वेश्चन है, किताब में देखो आप, हमें दिया हुआ है कि प्रत्येक अपरिमेय संख्या एक वास्तविक संख्या होती है। तो देखो अभी मैं आपको बता के गया हूँ कि जो वास्तविक संख्याएं होती है ना, वो परिमेय और अपरिमेय दोनों प्रकार की होती है। परिमेय और अपरिमेय सब प्रकार की संख्याएं का जो सेट है वो परिमेय, वो वास्तविक संख्या है। अब देखो ये अपरिमेय प्रकार की जितनी भी संख्याएं हैं वो क्या हो गई, वास्तविक संख्या हो सकती है। लेकिन कोई वास्तविक संख्या है उसका जरूरी नहीं है कि वो अपरिमेय हो। जैसे मान लो दो है, अब दो वास्तविक संख्या तो है, लेकिन ये दो अपरिमेय नहीं है, ये दो क्या है, परिमेय संख्या है। और जैसे मान लो वर्गमूल दो है, वर्गमूल दो अपरिमेय है, तो अपरिमेय संख्या भी वास्तविक है, लेकिन यहाँ पर हम वर्गमूल दो लें तो ये वास्तविक संख्या भी है और अपरिमेय भी है। तो हम ये कह सकते हैं कि प्रत्येक अपरिमेय संख्या, मतलब प्रत्येक अपरिमेय संख्या वास्तविक संख्या होती है, लेकिन सारी वास्तविक संख्याएं अपरिमेय नहीं हो सकती, कोई ज़रूरी नहीं है, क्योंकि वो परिमेय भी हो सकती है। तो इसी के ऊपर यह सवाल हमारा, तो हमें सत्य असत्य बताना है कि प्रत्येक अपरिमेय संख्या वास्तविक संख्या होती है। तो इसके बारे में हमने अभी बात की थी कि ये बात सत्य है कि प्रत्येक अपरिमेय संख्या है वो क्या होती है, एक वास्तविक संख्या होती है। इसी का ही सेकंड क्वेश्चन है कि संख्या रेखा का प्रत्येक बिंदु वर्गमूल m के रूप का होता है, जहां m एक प्राकृत संख्या है। तो देखो ये अभी हमने आपको संख्या रेखा के बारे में बताया था, ये संख्या रेखा है मान लो। अब इसके ऊपर पता है आपको यहाँ जीरो होता है, यहाँ वन होता है, टू होता है, थ्री होता है, यहाँ माइनस वन होता है, माइनस टू होता है, माइनस थ्री होता है। तो आप देखो वो कहता है कि संख्या रेखा का ये प्रत्येक बिंदु है, जैसे ये बिंदु है इसको मैं वर्गमूल एक लिख सकता हूँ क्योंकि वर्गमूल एक का मान एक होता है, वर्गमूल चार का मान दो होता है। तो वो कहता है कि इसका प्रत्येक बिंदु इस रूप का होता है, मतलब इस रूप में लिख सकते हैं। तो ये बात सत्य है क्या? ये बात सत्य नहीं है, क्योंकि यहाँ पर माइनस एक आ रहा है और किसी भी संख्या का वर्गमूल माइनस एक नहीं होता है, ठीक है ना। ये बात आपको ध्यान रखनी है। या हम ये कह सकते हैं कि जैसे मान लो माइनस पंद्रह है, अब माइनस पंद्रह का वर्गमूल हम ज्ञात नहीं कर सकते, ये ज्ञात नहीं कर सकते, ठीक है ना। ये क्या होती है, एक काल्पनिक संख्या आएगी। इसलिए हम ये कह सकते हैं कि संख्या रेखा का जो प्रत्येक बिंदु है उसको हम वर्गमूल m के रूप में नहीं लिख सकते हैं। तो ये बात हमारी क्या आएगी, असत्य आएगी। अगला क्वेश्चन देखो, प्रत्येक वास्तविक संख्या एक अपरिमेय संख्या होती है। तो देखो मैंने आपको ये बता के गया था इसी में कि वास्तविक संख्या, प्रत्येक वास्तविक संख्या अपरिमेय होना जरूरी नहीं है, वो परिमेय भी हो सकती है। तो हम इसका क्या आंसर लिखेंगे, हम इसमें लिखेंगे असत्य। क्यों? क्योंकि वास्तविक संख्या दो, वास्तविक संख्या दो, अब ये वास्तविक संख्या दो, लेकिन ये दो अपरिमेय नहीं है, क्या परिमेय है? तो हम लिखेंगे कि वास्तविक संख्या दो परिमेय संख्या, परिमेय संख्या है। ये जो दो है ना, ये दो परिमेय भी है और ये दो प्राकृत भी है, पूर्ण भी है और पूर्णांक भी है और परिमेय भी है। तो इसके बारे में हम ये कह सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टू है, देखो ध्यान से पढ़ो आप। क्या सभी धनात्मक पूर्णांक के वर्गमूल अपरिमेय होते हैं? तो हम ये कहेंगे असत्य है। क्यों? अब उसने कहा धनात्मक पूर्णांक, जैसे मान लो मैंने लिया सोलह, धनात्मक पूर्णांक ले लिया मैंने सोलह, उसका वर्गमूल निकालो।
अब सोलह का वर्गमूल कितना होता है? सोलह का वर्गमूल होता है चार। कितना होता है? चार। अब चार बताओ परिमेय कि अपरिमेय? तो मैंने आपको बताया है कि चार अपरिमेय नहीं होती, चार क्या होती है? परिमेय होती है। तो वो कहता है कि यदि नहीं है तो एक ऐसी संख्या के वर्गमूल का उदाहरण दो, तो ये हमने दे दिया। तो हम कहेंगे कि ये असत्य है और हम ये कहेंगे कि वर्गमूल सोलह एक, वर्गमूल सोलह बराबर में चार एक परिमेय संख्या, परिमेय संख्या है, ठीक है ना। तो अब हम ये कह सकते हैं कि सभी धनात्मक पूर्णांक हैं, उनके जो वर्गमूल है वो परिमेय भी हो सकते हैं और अपरिमेय भी हो सकते हैं। तो इस बात को आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इसके बाद में बात आती है कि कुछ हमारे पास उदाहरण है, तो आप किताब में देखना, जो हमारे नए सिलेबस की किताब है उसमें एक उदाहरण है, उदाहरण नंबर तीन दिख गया होगा आपको कि संख्या रेखा पर वर्गमूल दो का स्थान निर्धारित कीजिए। अब देखो, जैसे ये मान लो संख्या रेखा है, इस पर हमें पता है ये जीरो होता है, ये वन होता है, ये टू होता है। अब वर्गमूल दो कहाँ होगा? तो अब मैं आपको बता दूं कि वर्गमूल दो का मान होता है एक पॉइंट चार एक चार और वर्गमूल तीन का मान होता है एक पॉइंट सात तीन दो, ये होता है। अब बात ये आती है कि वर्गमूल दो का मान एक पॉइंट चार एक चार होता है, तो हम एक पॉइंट, ये एक पॉइंट पाँच हो गया और एक पॉइंट चार एक चार यहाँ पर कर सकते हैं, लेकिन हमें ये ग्राफ की सहायता से या हम ये कह सकते हैं कि प्रकार पेंसिल की सहायता से ये बताना है हमें, ठीक है ना। तो इसको देखो, हम वर्गमूल दो को इस वास्तविक संख्या रेखा पर कैसे प्रदर्शित करेंगे, तो इसके लिए शुरू करते हैं अपन। तो इसको शुरू करने से पहले हमें क्या करनी होती है कि एक वास्तविक संख्या रेखा बनानी पड़ती है इस तरीके से। तो आइए आप क्या करो, एक वास्तविक संख्या रेखा बना लो, ठीक है। ये आपको दिखाई दे रहा होगा अच्छी तरीके से। तो हम एक वास्तविक संख्या रेखा बनाते हैं इस तरीके से, देखो, ठीक है। ये मैंने एक वास्तविक संख्या रेखा बनाई। अब इसके ऊपर क्या करो आप, एक एक मीटर के, एक एक सेंटीमीटर के हिसाब से निशान लगा दो। तो मैंने एक एक सेंटीमीटर के निशान बना लिए, ठीक है। अब ये जो निशान है आपको दिखाई दे रहे होंगे, ये मैंने जीरो लिया और इसको मैंने कितना लिया, वन लिया। हमें कितना बनाना है, वर्गमूल दो का बनाना है। तो आप इसमें क्या करोगे कि एक लंबाई, इकाई लंबाई का लेके और इकाई लंबाई का आपको क्या करना है, जैसे ये मान लो जीरो से वन है, ये इकाई लंबाई हो गई, ठीक है ना। अब हमें क्या करना है, इकाई लंबाई की इस तरीके से एक लंबवत रेखा खींचनी है यहाँ पर एक के ऊपर, ठीक है। तो इकाई लंबाई की इस तरीके से हम बिल्कुल लंबवत रेखा खींच सकते हैं।
अब लंबवत रेखा खींचने के कई तरीके हैं कि हम 90 डिग्री का कोण भी बना सकते हैं, उसकी सहायता से भी खींच सकते हैं और हम सिंपल तरीके से भी खींच सकते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि हम इसमें क्या करेंगे। पहले देखो, सबसे पहले मैं क्या करूंगा, जैसे मान लो एक सेंटीमीटर की रेखा खींची, ठीक है, और फिर मैं इस तरीके से लंबवत एक सेंटीमीटर की रेखा खींचूंगा। तो देखो ये लंबाई कितनी है एक, और ये लंबाई भी कितनी है एक, वन वन है, और ये कोण लंबवत है तो ये कोण कितने का है, नब्बे डिग्री का है। तो ये क्या हो गई, इनको मिलाएंगे तो नब्बे डिग्री के सामने वाली भुजा ये क्या होगी, कर्ण होगी। और समकोण त्रिभुज में पाइथागोरस प्रमेय लगती है, लगती है ना पाइथागोरस प्रमेय। तो अब मैं इसको ये कह सकता हूँ, इसको नाम दे दें अपन ए बी और सी। तो हम ये कह सकते हैं कि कर्ण का स्क्वायर, कर्ण का स्क्वायर बराबर होता है आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, है ना। इसमें आधार कितना है एक, लंब कितना है एक, एक की घात दो का मान होता है एक, ये भी हो जाएगा एक, और एक में एक जोड़ोगे तो ये कितना हो गया दो। तो कर्ण की घात दो का मान हो गया दो, तो यहाँ घात दो हटाएंगे तो कर्ण का मान कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा वर्गमूल दो। इसका मतलब ये ए से लेकर ये जो सी तक की जो दूरी है ये कितनी आई, वर्गमूल दो लंबाई आ गई। उसी प्रकार हमें इसमें क्या करना है कि ये सिस्टम करना है और वर्गमूल दो क्या करना है, इकाई लेनी है। तो इसके लिए अब हम क्या करेंगे कि इसमें ये जो हमने जीरो से वन तक की ये जो लंबाई ली है ये जीरो से है वन, ठीक है। यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक नब्बे डिग्री का इस तरीके से नाप लेंगे, इसको प्रकार को फुट को अच्छी तरीके से रखना बिल्कुल सीधा, और एक नब्बे डिग्री का इस तरीके से निशान लगा लेना। और यहाँ पर हमें लंबाई कितनी लेनी है, एक सेंटीमीटर ही लेनी है लंबाई, ठीक है, ये ले ली। और इनको क्या करो आप इस तरीके से मिला दो। अब आप देखो ये लंबाई भी है एक और ये लंबाई भी कितनी है एक, तो ये लंबाई कितनी होगी, वर्गमूल दो नहीं होगी क्या? अभी मैंने आपको इसमें समझाया है कि एक एक है तो उसमें हम पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे तो ये लंबाई कितनी हो जाएगी, वर्गमूल दो हो जाएगी, है ना। फिर प्रकार को इस नोक पर रखकर और वर्गमूल दो जितनी लंबाई का आप चाप खोल लो, ठीक है, इस फुट की सहायता से, और आप इस तरीके से क्या करो, घुमा दो इसको, ये लो। अब ये जो रेखा है ये इसको जहाँ काट रही है ना वास्तविक संख्या रेखा को, वो लंबाई हमारी कितनी है, जीरो से लेकर ये जो लंबाई है ना ये वर्गमूल दो है। तो ये जिस बिंदु पर ये काट रही है, ये वाला बिंदु दिख रहा होगा, ये वाला बिंदु, ये बिंदु हमारा कितना है, इसको हम इस तरीके से कह सकते हैं कि ये वाला बिंदु हमारा वर्गमूल दो लंबाई है, ठीक है, समझ गए होंगे बात आप। अब बात करते हैं हम वर्गमूल, उदाहरण नंबर चार है, इससे अगला उदाहरण। तो देखो क्या दिया हुआ है कि वास्तविक संख्या रेखा पर वर्गमूल तीन का स्थान निर्धारित कीजिए। अब हमें कितने का स्थान निर्धारित करना है, तीन का। तो मैं इस चित्र को थोड़ा बड़ा लेके चलूंगा, ठीक है ना। तो देखो अब इस पर हम बराबर दूरी के ऊपर निशान लगा लेते हैं। तो जैसे मान लो मैंने ये लिया जीरो, ये लिया एक, ये जीरो, ये एक। अब आप 90 डिग्री का कोण बनाते हुए इसी तरीके से आप क्या करोगे, ये 90 डिग्री का कोण बनाओगे इसी तरीके से, और फिर आप इसके साथ एक मीटर की लंबाई, सॉरी एक सेंटीमीटर की लंबाई का एक रेखा खींच दोगे, ये लो एक मीटर, और इन दोनों को क्या करो, मिला दो। तो देखो यहाँ पर समकोण त्रिभुज बन गया। तो देखो ये लंबाई कितनी थी एक, ये लंबाई कितनी थी एक, तो ये लंबाई कितनी होगी वर्गमूल दो। अभी हम इस क्वेश्चन में करके गए कि ये लंबाई एक है तो ये एक है, तो ये लंबाई कितनी होगी वर्गमूल दो होगी। अब हम क्या करेंगे, इस बिंदु पर ये जो एक सेंटीमीटर की लंबाई है ना, इतनी लंबाई का हम एक नब्बे डिग्री का और रेखा खींचेंगे, लंबवत रेखा खींचेंगे। तो हमने एक इस तरीके से निशान लगाया, ठीक है, और उतनी लंबाई लेनी है इस बिंदु से, लंबवत होनी चाहिए बिल्कुल। तो मैंने इस तरीके से यहाँ रखा और ये मैंने एक सेंटीमीटर की ये एक लंबाई और ले ली, तो ये लंबाई कितनी है एक। इन दोनों को क्या करो, मिला दो। अब ये वाली लंबाई कितनी होगी, जैसे मान लो ये ओ ए है, ये ओ बी है, ओ बी लंबाई कितनी होगी, तो मैं अब इस त्रिभुज में पाइथागोरस प्रमेय लगाता हूँ। देखो तो त्रिभुज ओ ए बी में अब पाइथागोरस प्रमेय क्या कहती है, पाइथागोरस प्रमेय ये कहती है कि कर्ण का स्क्वायर, तो इसमें कर्ण कौन सी है, ये वाली है ना ओ बी, तो ओ बी का स्क्वायर बराबर में ये हो गया आधार ओ ए का स्क्वायर प्लस ए बी का स्क्वायर। मान रख दो, ओ ए का मान है वर्गमूल दो, तो वर्गमूल दो का स्क्वायर, ए बी का मान है एक, एक है ना, तो एक का स्क्वायर, वर्गमूल दो को वर्गमूल दो से गुणा किया दो, और ये हो जाएगा एक, दो में एक जुड़ेगा तो ये हो गया तीन। तो यहाँ पर ओ बी का स्क्वायर हटाएंगे तो इसके ऊपर आ जाएगा वर्गमूल तीन। इसका मतलब ये जो ओ बी लंबाई है ये कितनी होगी, वर्गमूल तीन हो गई ओ बी लंबाई। तो देखो जब वर्गमूल दो वाला चित्र बनाना था तो हमने क्या किया था, तब हमने वर्गमूल दो की लंबाई को नापकर और ऐसे चाप काटा था। अब हमें वर्गमूल तीन का बनाना है ना, तो फिर हम वर्गमूल तीन की ये जो लंबाई है इस लंबाई जितनी प्रकार खोल के और चाप काटेंगे। तो हमने इसका कलर हम चेंज कर लेते हैं।
तो ये लंबाई खोलते हैं, देखो ओ बी जितनी, तो यहाँ ओ से लेकर बी तक ये लंबाई खोली, ठीक है, और इस तरीके से हमने एक चाप यहाँ काटा, पूरा दिखा देना इस तरीके से चाहे तो। अब ये जो जीरो से लेकर ये जो लंबाई है इस बिंदु तक, ये लंबाई कितनी है, वर्गमूल तीन, इसको हम लिख सकते हैं वर्गमूल तीन, और वर्गमूल तीन का मान लगभग होता है एक पॉइंट सात तीन दो। समझ में आ गया होगा बात, बहुत ही सरल से क्वेश्चन है। इसके बाद में एक क्वेश्चन और है हमारा कि संख्या रेखा पर वर्गमूल पाँच को किस प्रकार निरूपित करेंगे। अब हमें वर्गमूल पाँच को क्या करना है, निरूपित करना है। तो बनाते हैं इसको, ये जैसे मान लो जीरो है, अब पहले सबसे पहले हम एक सेंटीमीटर की लंबाई ले लेते हैं, ये एक सेंटीमीटर की लंबाई होगी, ठीक है, ये हो गई वन सेंटीमीटर। अब इसके ऊपर हमें कितने का कोण बनाना है, इसके ऊपर हमें नब्बे डिग्री का कोण बनाना है। तो देखो इस तरीके से आप कितने का कोण बना दोगे, नब्बे का, और फिर हम एक सेंटीमीटर का इस तरीके से रेखा खींच लेंगे। कितने की खींचनी है, एक सेंटीमीटर की। अब इसको मिलाएंगे तो आप बताओ ये वन है, ये वन है, तो ये कितनी होगी, वर्गमूल दो, जो हमने पहले सवाल में किया था। अब इसके ऊपर दोबारा हम एक लंबवत रेखा खींचेंगे एक सेंटीमीटर की इस तरीके से, ठीक है ना। इसके ऊपर हमने दोबारा ए-, एक सेंटीमीटर की रेखा खींची, बिल्कुल सही खींचना है, आराम से चित्र को बनाना है। ये एक सेंटीमीटर की रेखा खींची, ये हमने सवाल अभी पीछे किया था कि ये वर्गमूल दो है और ये एक है, तो ये वर्गमूल कितनी हो गई, तीन, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर दोबारा नब्बे डिग्री का एक सेंटीमीटर की रेखा खींचेंगे, जो इसके क्या होगी, लंबवत होगी। किसके, इसको मैं नाम दे दूं O A, O B, O C. O C के लंबवत हम एक सी बिंदु के ऊपर लंबवत रेखा खींचते हैं इस तरीके से। यह पॉइंट लगाया और ये एक सेंटीमीटर की हमने रेखा खींच ली, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक। अब इसको मिलाऊं तो ये बिंदु हो गया हमारा डी, ये लंबाई कितनी है, एक। अब इसको सरल करोगे ना तो ये कितनी आएगी, वर्गमूल चार आएगी। करके देखें तो पहले आप इस त्रिभुज ओ सी डी के अंदर पाइथागोरस प्रमेय लगाओ, तो ओ सी डी में तो देखो ये कर्ण होगी, ये कोण नब्बे है सब में, ठीक है ना, तो नब्बे के सामने वाली ये कर्ण होगी, तो ओ डी का स्क्वायर बराबर में हो जाएगा ओ सी का स्क्वायर प्लस सी डी का स्क्वायर। ओ सी का मान है वर्गमूल तीन का स्क्वायर, सी डी का मान है एक, एक का स्क्वायर। वर्गमूल तीन का स्क्वायर होता है तीन प्लस एक, तीन और एक जुड़ेंगे तो चार, तो ओ डी का स्क्वायर बराबर में चार आया, तो ओ डी बराबर में हो गया वर्गमूल चार। तो ये जो है हमारे पास ये कितनी हो गई, चार हो गई, ठीक है। अब हम दोबारा इसके ऊपर क्या करेंगे, डी बिंदु के ऊपर पुनः हम 90 डिग्री बनाएंगे, ठीक है। तो देखो इस डी बिंदु के ऊपर पुनः हमने क्या किया, एक 90 डिग्री करते हुए एक सेंटीमीटर की हमने रेखा खींची, ये इस तरीके से, ठीक है। इसको मैंने नाम दिया ई। इस बिंदु को आप क्या करो, इससे मिला दो। अब ये वर्गमूल चार था, ये एक है, तो इसको सरल करेंगे तो ये कितना आएगा, वर्गमूल पाँच आएगा। अब हम क्या करेंगे, प्रकार ओ ई जितनी प्रकार खोलेंगे और ये नाप लेंगे कितनी दूरी है, और इसको हम क्या करेंगे, इस तरीके से चाप काट देंगे इस तरीके से, ये लो। तो ये जो दूरी है ना, ये वाली दूरी कितनी है, वर्गमूल पाँच है, ठीक है ना। जैसे मान लो ये वन था, ये यहाँ तक टू है, तो ये जो दूरी है ना, ये दूरी कितनी है, ये दूरी है वर्गमूल पाँच, ये वाली। अब इसको हम एक इजी तरीके से भी और बना सकते हैं। कैसे इजी तरीका, तो देखो आप यहाँ पे दूसरा एक तरीका और लगाते हैं कि ये जैसे मान लो संख्या रेखा है, ठीक है, ये इसका जीरो पॉइंट है, ये वन है और ये हमारे पास है टू, जीरो वन टू। इस बार हम क्या करेंगे, इसको टू ले लेते हैं दूरी को, और हम नब्बे डिग्री का जो पॉइंट है वो इस टू के ऊपर बनाते हैं इस तरीके से। और ये वाली लंबाई आप कितनी ले लेना, एक ले लेना। देखो ये जीरो वन टू, तो ये लंबाई होगी टू, और ये वाली लंबाई कितनी थी वन, और इनको क्या करो, मिला दो, ठीक है। तो देखो कि ये लंबाई कितनी हो गई, ये लंबाई हो गई टू, ये लंबाई कितनी होगी वन, ये कौन था नब्बे, तो ये हो गया ओ ए बी। अब इसमें पाइथागोरस प्रमेय लगाओगे ना, तो देखो क्या आता है, कर्ण का स्क्वायर बराबर में आधार ओ ए का स्क्वायर प्लस ए बी का स्क्वायर, ठीक है। ओ ए का मान कितना है दो, तो दो का square plus A B, A B का मान है एक का स्क्वायर, दो को दो से गुणा किया चार, एक की घात दो का मान होता है, तो ये कितना हो गया पाँच, और इसके ऊपर स्क्वायर हटाएंगे तो ये कितना हो गया वर्गमूल पाँच। इसका मतलब ओ बी लंबाई कितनी आएगी, वर्गमूल पाँच आ गई। अब आप क्या करो, वर्गमूल पाँच जो लंबाई है ओ बी की, उतनी प्रकार खोल के आप क्या करोगे, चाप लगा दोगे, ठीक है। तो देखो कैसे लगाएंगे हम, यहाँ से लेकर हमने ये प्रकार खोला ओ बी जितना, ठीक है, और यहाँ इस तरीके से चाप लगा दो, ये लो, ठीक है। तो ये जो बिंदु है ये कितना होगा, वर्गमूल पाँच होगा। अब आप देखो ये दूरी देखो बराबर नहीं है क्या, और ये वाली दूरी देखो बराबर है ना, दोनों ये दूरी क्या है, बराबर बराबर है। ये देखो जीरो वन था, ये टू था, टू से थोड़ा सा आगे, ये देखो टू से थोड़ा सा आगे है। तो इस तरीके से हमें ये जो हमारी नौ एक पॉइंट दो है ये आज हमने पूर्ण कर ली है। तो यदि आपको ये वीडियो समझ में आ रही है तो आप इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और यदि आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।